योग गुरू स्वामी रामदीव जी महराज अपनी दो दिवसिय हर्याना राज्य की यात्रा के दुदिये दिन पहुँचे शान्तिकुंज आश्रम मीरपूर। ये आश्रम बहन सुमंजी की साधना इस्थली है। यहाँ पर स्वामी जी ने दिप प्रजवलन किया एवं लोगों ने स्वामी जी का मालियार्पन किया और आशिरवाद लिया। तदो प्रांथ यहाँ उपस्थित लोगों को स्वामी जी ने अपने उद्वोधन में कहा। प्रेज में एक मंत्र आता है। तुम्जे तुम्जे यहुत्थरे स्तोमा इंद्रस्य वचिनना नविंदे अस्यस्ष्टते। तो जो तेरी महिमा का विचार करते। तो तेरा पार नहीं पाते। ित जो ते नहीं की विचार करते ताते। तो ज अनंतमे हिंद्वोफने नेती नेती परिच्म के हा। अधर वेद ने इंदिक मूंकरा कैसे। लिएस्य भूमी एमा अंतरिक्षम तो दरन निवम यश्शक्रन कुसंही जिश्टार हो लग्यान आपू, करें तक की सुरूप में तो इसका सुरूप के है इतना विराष्ट है वो प्रहन धार्भावन. एतवानसि महुमा अतंजयां सपूरुसा पादस्रिष्व वुपानितन पादस्यंद्रद्धिए तो रम जब भवान का धियन करते हैं तो कौई नो कोई आनमबन तो चाहिए धियन के लिए तो ये जिसे हम कहते हैं आज जेह चक्र में ध्यान को रहूओ तो आज्या चक्र में तो याद देखते हैं, सबसे पहले तो चम्र दिखाई देखाई देखाई इसके ओर थोड़े दीप जाते हैं, तो नसार यह हैं, और और दीप गएगी, तो कुछ दीप मसल्स है, फिर हपी है, और अंदर जाएंगी तो फिर ब्रीन है, तो इसमें तो क् प 받i क स्थित्त के ही दिखे है तो आज्या चक्र से ले कर करके स्रिष्टी चक्र में हमको भोतिक अस्थित्त नहीं देखना है, ब्यारी तो दिखे गा कि सर्धचना के पीछे जो रचैता है, शरीर की कोशिका से लेकर की ब्रमान की एक प्रमान SEC लेकर की और पूरी पड़ी बड़ी जो हीकाईया है इन सब में भगवान की महिमां को अनुभाव करना है एक-एक सरीर की कोशी काका और ब्रमान की एक-एक परमानों का रहसे भी अभी तक हम नहीं जान पाए तो कितनी महान रचना है भगवान की तो अंतना हम इसी निश्कास पर होते हैं कि भगवान से बड़ा कोई महान नहीं उससे बड़ा कोई ज्यानवान नहीं भगवान से बड़ा कोई शक्ति साली नहीं उससे बड़ा कोई धनवान नहीं एश्यर्यवान नहीं उससे बड़ा कोई संदर नहीं और हमारा प्रेम तो नहीं सी तो होता है जगत में जिनको हम सबसे अधिक श बानते हैं इस तरी पुर्षों की प्रेम में विवाह में या परस्परमित्रता में जहां भी हम सिंसार में него स्थरपर जी रहें इसे वो हमारा भच्बन है यह या योन है या हमारा call जाजां आं रहो Auch हग कर T हमको सच्द रेवा अच्छे लोग लगते है हैं कि तो इन सब कसोर्चियों में तो बबबान सबसे उपर है, बबबान चे ज्यादा कोई धनुवात रहे हैं, सारा धनुशी का है, हम तो इसको कह देते हैं, कि मेरा, भै हमने या हमारे माता पिता ने, या किसी को दुनिया की इंसान ने कोई धन तो बनाया है, यह तो पैसे हम चा कहते हैं, कि जैसे पैसे रुपए पर लिखा रहता है, मैं धारक को सो रुपए, पांचो रुपए, आदा करने का वचन देता हूं, वचन ही वचन है उसके अंदर, बाकि तो पेपर ही है, उसमें आप यह थोड़ी कह सकते हो, कि उसमें पैसे में कुछ है, फिर वास्तों मे पैसा है, सोना, चांदी, ये तमाम ऐशर है, इसका भी मुल्यांकन किया जाता है, तो कुछ भी तो, और आदमी जो मेनद करता हूं, उसकी कीमत है, तो आदमे भी, आदमे ने नी बनाया, और ये धंदोलत भी आदमे ने नी बनाई, जिनको सोना, चांदी, हीरे मोती कहते है आफे सब पर पेचे हमने कुछ चीजों को दोई चीजों की कीमत कि पर दूसरे मेठिरियर की इसे लिए भगवान से बड़ा कोई धन्वान नहीं, उससे बड़ा कोई गुर्वान नहीं, उससे बड़ा कोई शक्ति सालू नहीं, हम भगवान की शनाज़ती में रहें, भगवान से प्रीति करें, वहां से भगवान अप्यम करें कमें लगता है, और हमारे माप्यम से यह बहुत होची बात होती है। इसको तो थोड़े देनों की समर्पन की बाद अनुभावन काते हैं। तो बगवान हमारे माध्यम से काम करें। इसने बड़े-बड़े काम उनको दिखाई देते है। दूसरी बात यह होती है कि इसमें अपनी इच्छा नहीं रहती है। आदमी जितने इवी दुनिया में दुखी है, वो कैसे दुखी होती है। जब अपनी इच्छा पूरती हो जाए, तो सुखी और ना हो जो हम चाहते ह हम चाहते हैं सब मान, कोई मान कर दें तो सुखी होती है। जब जैसा चाहते हैं सब कपड़ा मिल जाए तो सुखी और जैसा चाहते हैं सब नहीं मिले तो सुखी होती है। जो भगवान के शड़ में जाता है वो इच्छा से मुक्त हो जाता है। जो आत्मा में परमात्मा क बोल्हाया देना में आपने लिए्य की। आत्मा में बाअत्मा पिर्वाप्रंणा को वह लोुप खेज Gavin KP आत्मा में बैठात्मा सब को प्रहना देता है। kalo सुनसा के निए देता है। की काम करने बहन है constitutional कम करने में एक कर ले। जिस काम को करने में परमात्मा रोके रुख जाना यही भगवान की दो रूत में भगवान की उफासना एक दो सब्दे के भगवान को देखना इशा वासनलम सर्वं सर्वं खलविदं ब्रह्मा वासदेवा सर्वं पौरनिक लोग सियाराम में सब्जजञ्यानियस एक तो यह यो माम पश्यति सर्वत्र तो आप लोग ऐसे दो भव मिजेख तो भगवान को हर में अनुबव करें और हरें बगवान को अनुबव करने का मतलग है फिर उसके प्र आपना करताव वे वो भगवान के पूजा है असे दो ही छीजे सब में भवान को नुबव करो पती में पत्री में माथा पिता में गुरू में मित्र में पूत्र में सब में पूरे इंसान में और इंसान से अलावा जों ब्यस्तिफ जड़ चेतन, पेड़ और दिवरस प्र 4. और उसमें ब्लक अनोंब लगन करτεव दिट में करना हैtu पूरा करना ही वभवाण का ड्यान तब विजिस के ब्रशु है तो यां जुत के जो हमत्रम फ्रेणा देता है अब उसको सुन आप पुष्सेल कुष्सदार गृती IPS ऑनों कि लृति आपằ Bye Stern तो द्यान का मात्यम है, यह द्यान नहीं है। व霞 जो मिनत तो तो गवानको द्यान का, बाग की तो भुष्ण we चोव खनतीदी, खनतीश होतली वी जिसको सच मान्त्य हम कर पाइँ। और भग्ति इस भाझ कर देँ, हम घ्रिम जुन पाईआ है। अटो वी जिसको सच मान्त्य हम सनन्य में ऊंप्त्य॥ बहुत बहुत शक्ता में सुमंजी जी का बहुत आशिरवचन देने के पश्याद स्वामी जी पहुंचे नार नौल में पतन जली चिक सालय का उदगाटन करने। स्वामी जी ने तिलक कर स्वागत किया। इसके पश्याद स्वामी जी ने अपने कर कमलों द्वारा नार नौल में पतन जली चिक सालय का उदगाटन किया। इस मौके पर पत्रकारों को संबोधित करते हुए स्वामी जी ने कहा। योग से रोग ठीक होते हैं लेकिन किसी कि बोड़ी रैस्पोंड ही नहीं करती, तो उसके लिए केमिकल्स का साहरा ना ले करके, प्रकृति का जो मा की तरह है उसका साहरा लिया जाए। इसके लिए ये परंपरा स्वामी रामदेव ने नहीं शुरू की, ये महरसी चरख, शुर्ष, धनवंतरी, वागभटादी, रिशियों ने शुरू की और आज पूरा वर्ल्ड, नेचुरल मेडिशन की ओर आ रहा है। अभी हमारे आश्रम में बेलारूस से, रूस से, इरान से, पूरे योरोफ से, डेलिकेट सारे गोवर्मेंट्स के, कि स्वामी जी हम अपने देश में ये नेचुरल मेडिशन के काम को आगे बढ़ाना चाहते हैं, और पूरी दुनिया में करीब सो लाग करोन रुपे का एल हर्वल फूर्ट सप्लिमेंट्स को प्रोमोट करते हैं, तो इससे देश का आर्थिक सावलंबन भी होगा, और वर्ल्ड एकोनोमिक सुपर पावर भी बनेगा, इसलिए हमारे लिए तो ये व्यापार है ही नहीं, दो तरह से आर्थिक गतिविधिया होती हैं, एक व्यापार के लिए, एक उपकार के लिए, हमने तीन पैरामिटर बनाए है, वर्ल्ड क्लास क्वालिटी, लो प्राइज और जो भी प्रोफिट होता है, उससे हंड़र पसेंट चैरिटी, आज इस देश में टाटा, बिरला, डालमिया, अमबानी, अडानी, बड़े-बड़े विजनेस मैं इस देश में सो दो सो करोड़ रुपे की चैरिटी हर वर्ष नहीं करता है, फतंजली पीट के और से हम कम से कम दो सो करोड़ रुपे से ज़्यादा की चैरिटी हर साल करते हैं, किसके लिए है यह सारा, मेरा कोई प्रसनल वेल्थ नहीं है, आचारी बाक्षिन जी का दोल रहे हैं, यह गुर्कुल का सेंटर है, नारनोल वाला भी और अभी हम जा रहे हैं, बहरोड वाला भी, यहां से जो भी प्रोफिट होगा, वो गुर्कुल के सेवा में लगेगा, यह किसी का व्यक्तिकत नहीं है, तो इस से और बड़ी चीज क्या हो सकती है, कि जो भी है, देश का वो देश मेरे विदेशी कंपनियों लूटके लेकिने जाएं, साबन, सेंपू, टूथबेस, क्रीम, पाउडर, जूस, सब वो ही बना रही हैं, देश का पैसा देश मेरे, और सेवा में लगे, आची उत्राखंड के आपदाई, नेपाल में आपदाई, मने गो लोग बयान की अपिक्षा नहीं करते हैं, अब कारवाई क्या पिक्षा करते हैं, हमने आदने जेतली जी से बात की है, और इस दिशा में काम सबसे पहले गोर्मेंट बनी, तो पहला निर्नाय कैबिनेट का काले धन पर ही था, और अब बाहर के काले धन को ले करके, इंटरन के पूरी मुद्दे के उपर सरकार काम करना सुरू तो कर दिया है, उसमें और गती क्या उशक्ता और गती भी आई, हर्याना को ये करेंगे, पूरे वर्ल्ड के नक्से पर हर्याना योग आईरवेद और भारतिय संस्कृति के अभ्यूदय के लिए पहचाना जाएगा, मने योग आईरवेद और भारतिय संस्कृति का केंदर हर्याना बनेगा, पूरी दुनिया में हर्याना का यश्च बढ़ेगा, और इससे ट्यूरिजम भी बढ़ेगा हर्याना का, यहां का आर्थिक सावलंबन भी बढ़ेगा, इसके साथ साथ एजुकेशन के मामले में भी, ख पूरी ताकत लगाएंगे, उसके अलावा हमारी संस्था भी हर्याना के प्रत्य जिले में बड़ा काम करेंगे, और हर्याना में एक जैसे पतंजरी योगपीट हरिद्वार में है, जो वर्ल्ड क्लास है, और युनिवर्शिटी है, ऐसे ही एक पतंजरी योगपीट युनि इष्कास पर है कि फुत्र पैदा करने के लिए इस्तिरी नहीं पुर्श जम्यदार हो। और हमारी दवाई, माताई वहने खाती हो फैसे तो लड़की तो हो सका है, मनी माताई दवाई खाएंगी तो बेटी तो पैदा हो सका है, छोरो नहीं पैदा हो, तो यह बिना मतरब क की बात कर दी कि छोरी दवाई खारी अरे छोरो जाएगो यह तो मतलब ऐसे भी अज्यान मूलक बात है यह तो पुत्र जीवक का शिवलिंगी का लड़का पैदे करने से कोई प्रियोजन नहीं है विशुद्रुब से इंफर्टिलिटी के लिए नाम को लेकर के भ्रह्म फैला ठीक नहीं है नाम रखने की संस्कृत में बहुत पुरानी परंपरा है अरे संस्कृत की तो छोड़ो अपने गोत्रों में किसी का हाथी गोत्र हो तो कोई हाथी थोड़ी है किसी का साप गोत्र हो तो नाग गोत्र हो तो कोई साप थोड़ी है तो यह नामों की परंपरा अल या वैद्दी की सेवा से ले करके सारे करी 500 प्रोडेक्स की रेंज़व पूरी उपलब दो नार नौल में पत्रकारों को संबोधित करने के पश्चात स्वामी जी पहुँचे नागल चौतरी विधान सभा के मले श्री अभैसी के निवास स्थान पर जहां पर उन्होंने बोजन प्रसाद ग्रहंड किया इसके पर श्राद स्वामी जी चल दिये आर्ष गुरुकुल खानपुर नार नौल की ओर जहां पहुशने पर स्वामी जी खा स्वागत मंतरो चार के साथ तिलक वह माले आरपन से किया गया आर्ष गुरुकुल खानपुर नार्नौल स्वामी जी महराज की गुरु भूनी है। यहाँ पर स्वामी जी वो अन्य गनमानि व्यक्तियों ने हवन यग्य किया एवं लोगों को प्रेणादाई उद्वोधन दिया। तच्वितुर्वरेन्यं भर्गोधे वस्यदीमाहि धियोयोन अप्रचोधयास्वाहा। ओम ज्रम्बकं यजामहे सुगन्यं पुष्षिवादनं पुर्वारु कमिलवन्दनां वित्योर्मुक्षित्यमामृतास्वावा। ओम आभ्रम्हन्ब्रहम्मानों ब्रह्मवर्चसी जायतां। आराश्ते राजन्य सुगरिषभ्यो तिर्जाती महारतो जायतां। दोग्धिधे नर्वोधा नग्वानाशु हो सप्पेपुरं। धिर्यो शाधिष्ण। रथेष्ठा सभेयो। युवास्यय जमानस्यभीरो जायतां। निकामे निकामे नह पर्जन्यो। वर्षतु पनावत्यो। नह उषधया पच्यन्तां। योगक्षेम नाह कल्पतां। स्वाहा। ओम राष्टाया स्वाहा। इदम राष्टाया इदन्नममा। ओम राष्टाया स्वाहा। इदम राष्टाया इदन्नममा। ओम राष्टाया स्वाहा। इदम राष्टाया इदन्नममा। आज गुर्पुर खानपुर जो हमारी पुन्य भूमी है, हमारी घुरु भूमी है, शब्धे गुर्देव के चड़ों में, यहीं इस बढ़ के पेड़ के नीचे बैठ करके और इस बाई तरफ के कमरे में बरामदे में बैठ करके हमने पढ़ाई की है, जब हम आये थे खाने कमरा था यहां, थोड़े इधर वाले कमरे भी सोड़े सोड़े से बने वे थे, और अब काफी भवन निर्मान भी काफी हो गए है, और गुर्पुर भी और भावे और धिव्य हो गया है, तब यज्जी साला यहां पर नहीं थी, तो इसी बरामदे में हम लोग घवन किया कर सामने यज्जी साला बहुत लंबी चोड़ी ठादी, लेकिन आज 25 साल होगे, करीब हो यज्जी साला बन नहीं पाई थी, वहां खाड़ा बन गई यज्जी साला, तो उसी में हम और गुरुदी भी कुस्ति किया करते थे, यज्जी साला नहीं थी गुर्पुर में, यहां साम बैठे यहां गोशाला हुआ करती थी, अभी गोशाला के लिए तो बहुत बढ़ी अच्छी जगह बन गई है, यहां बर्ची हुआ करती थी, खीती भी थोड़ी भूद दिया करते थे, अपने हाथ से हम लोग खोद खोद के, हाल नहीं चलाते थे, अपने हाथ से खोद खोदिया करते थे सब ग्राम, और खानपूर से हमने बहुत रोटी मागी है, तो खानपूर वालों के बहुत रिण है हम पर, बहुत उपकार है, तो खानपूर वालों को भी बहुत बहुत प्रणाम है, माश्री जी आपर बठे है, अब बुजूर्ग हो गे हैं यह भी, पह हर असी करते हैं कि हमारी कामने अपोनों जो भी हम याज जैसे अपेहा होता है है ऐसी हमारी मन rainbow है ऐसी हमारी शक्धा इस ह्यास है प्राहम आपने मन में पवित्य संका प्ले करके आओधि ये जिमार्पित करेंगी ओं यदस्य कर्मानों त्यरिविच्छं यद्वान्यू नमिहाकरं अगनिष्टा स्विष्ठकृत विद्यात सर्वं सिष्ठम सोहतं करो अगनिष्टा स्विष्ठकृत विद्यात सर्वप्रायश्चिता होते नाम का माना समर्धय ते सर्भान नह का मान समर्धय स्वाहाः इदम अगनिष्ठकृत विद्यान्नमा क्यों लेखी क्या होगी ओम साहा इदम पता वय को नम तविद्या नमा समर्धय कै हो ती जफोना होती है ओम सर्वं वय खुनं साहा ूम् सर्वं वय खुनंसाहा हम जो हव्या अगणी मिइं falar यerson जाता है है शिर्प था श्रत्र पहर हैं पंच महाःथ comprend अपंच जाता है इसके प्रतिज्व अपना कर्टव्य है उसको हम पूरा करें यही भगवान की पूला एक तो भगवान का दर्शन यह सारी स्रिष्टी भगवान का प्रत्यक्ष दर्शन है हमने पतंद्य उप्रीट में बहुत कुछ बनाया पूरी दुनिया में योग आयरवेद अध्यात्म और वैदिक संस्कृति को लेकर के इतना बड़ा संस्थान कहीं पर नहीं है तो पतंद्य उप्रीट में पूरी कि दो बहुत बड़ा अट्डा है बहुत बड़ा केंद्र है बहुत बाइंसित्यूट है उनकी वह इसायत की व्यटिकल सीचिव उसमें भी इतना बड़ा इंफ्रेस्ट्रेक्चर नहीं होगा जो आज को पतंद्य लिए लेकिन हमने वां को मंदिर नहीं बनाए तो बहुत स सेरे अंतर एक्षरोग बड़ान का उधार प्रतिवरोग भगवान के इतने बड़ी प्रतिमा है तो यहां तो सारा ब्रह्मान बनाना जीज दिन आ जाए उससे पहले बन नहीं सकता है अजब बनावा है उसी को देख लो यही बगवान का दर्शन है तो यह सारा सरूप बग करन्य रस्यदाली मुद्स घाторि कंगते इचे सहरे असरे का प्रतिःट्ण यह इस хорош रोच नमयोस रचयता का प्रत्यक्ष्ण यह उस भहण का प्रत्यक्ष्ण जिसपयतन सनु बगवान बिफ्तन यह इग this whole universe is feasible form of God and this all universe is the ultimate creation of God this is Efa one Kann beaucoup that shan a कि अंता इसाब्रमाद किता में का यू मांपश्यती सर्वत्र जिसको वेद में का इशा वास्समिदं सर्वम उंसर्वं खलोईतं ब्रह्मा वासुदेवस सर्वम यह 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 तो अधान का दर्शन भग्वान के पूजा क्या है यह दो वाग्वान का प्रत्यक्ष्व बहुंकि कुझा इस पूरे आस्तित्वर होना का शु yarn audio मांट आ कि प्रति जो अपने करता वे माता के प्रति पिता की प्रति मिट्टी के अब पिपनी के प्रती हाथ कि पानी के प्रति जो हमत कर दब खोड़ी उसको onos homem परमात्मा हर समय प्रैना देता montre कि जिस काम के लिए परमात्मा बोले यस हां उस काम को करना जिसесть आम को करने से पर्मात्मा रोके अंतरा समय आवाज आतीं पेर्मात्मी कि प्रैना बोलो कुखार बोला अवाद बोले इसका inspiration बोलो, order बोलो, जो नाम दो उसको, जिस काम को करने से परमात्मा रोके हुआ रूफ जाना, और जिस काम को करने के परमात्मा साथ दे, हिम्मत दे, ताकद दे, उसको करना, यही वगवान का ध्यान, यह तो 24 गंदे का ध्यान हो, जब एकांत में पढ़ते हैं, तो उस स परमात्मा के आननद के रूफ यह तो थोड़े शक्षन के लिए होता है, इसको बुरते हैं, योग चलेगा एक से दो घरता, जादस से जादा चार गंटा, बाकी चलेगा 20 गंटा कर्म योग, योग मने एकांत में परमात्मा के आननद को अनुकों करना, उसकी नीरह उताओ को कितनी भग्वान की दिम पे ताहिए और कर्म योग है जो परमात्मा के आगे उसके उसके रुशार कर्म को पास इतना ही योग अध्यात्म संस्कृति का साथ बाकी तो विस्तार है उसका साथ यहां से अमने यात्रा सुरू की थी जिन्दकी में वैसे एक बात रखी भग्वान के आग्यान की कभी अवहिलना नहीं कि और मेनत की लगाता निरंतरता चाहिए ने को भई ऐसे एक दिन में तो आकास पाताल एक कर दें और दूसरी दिन धेलें निरंतरता के साथ गति शेलता ऐसी जैसे सूर यह कभी भी जबसे स्रिष्टी बनिया अस्ता कि एक बार भी अपनी बढ़ियादा का थिक्रम नहीं किया स्वस्ति पंध्या मनुचरें सूरू याचंद्र बसागी तो मैं हमा ने खुंद्र है और यह हम सब्छाषब कर रहे हो तरुगें तो के दो में और दो पिर्फ है दो पर दोने के लिए को जो हमें को यादेश दोगे भाई हम कुछ नहीं करना है और बगवान ने कुछ ऐसा छोड़ा ही नी जो बतना बादकी भी हो बाबा बढ़ गया वे सब कुछ बढ़ के तो आप सब लोग यहां खूब अच्छा करें आगे भी खूब अच्छा करें ना दो यह दे दी सांसी काऊंगा इसका खाल जयां लगां पेशी साथ है तो यह कोई भी गुर्कुवालों कोई यह खानपुडवाले वह यह यह वह आरे गुरु गुर्मी के लोग है हमारे